हेलो बच्चों, welcome back to my channel. मेरा नाम जगदीप है और हम इस वीडियो सीरीज़ में बात कर रहे हैं ऑर्डिनल यूटिलिटी एनालिसिस पे। ऑर्डिनल यूटिलिटी एनालिसिस को हम इंडिफरेंस कर्व एनालिसिस भी बोलते हैं। पिछले वीडियो में हमने इंडिफरेंस कर्व्स की पहली प्रॉपर्टी डिस्कस की थी। इस वीडियो में हम इंडिफरेंस कर्व्स के सेकंड प्रॉपर्टी को डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है बच्चों, अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जल्दी से कर लीजिएगा, क्योंकि जैसे ही ये मेरा सेक्शन कंप्लीट होगा इंडिफरेंस कर्व एनालिसिस का, मैं इस पूरे कॉन्सेप्ट पे ऑर्डिनल यूटिलिटी और कार्डिनल यूटिलिटी पे इंपॉर्टेंट नोट्स और क्विजेस रिलीज़ करूँगी जो आप मिस कर दोगे अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है। इन चैप्टर्स में जो छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स हैं जिन पे फुल फ्लेजेड वीडियोस नहीं बन सकते, उन पे आपको मेरे INSTAGRAM चैनल पर रील्स मिल जाएंगे, सो that आप जब मेरे वीडियोस देखें तो आपको समझ में आए कि भाई ये कौन सा कॉन्सेप्ट था और इसका इम्प्लीकेशन या यूजेज इस कॉन्सेप्ट में कैसे हो रहा है। ठीक, तो बच्चों बढ़ते हैं लेक्चर में। तो हमारे इंडिफरेंस कर्व्स की जो सेकंड प्रॉपर्टी है वो ये कहती है कि इंडिफरेंस कर्व्स जो हैं कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन होते हैं। ठीक है, कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन का मतलब होता है कि भाई आपका जो इंडिफरेंस कर्व है ये कुछ इस तरीके से बनेगा। ठीक है, ये जो हमारी बेंड है इंडिफरेंस कर्व की, ये ओरिजिन की तरफ बेंड होती है, that is convex to the origin. क्यों होती है? क्योंकि इंडिफरेंस कर्व एनालिसिस बेस करता है मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन, और ये जो रेट है ये डिमिनिशिंग है। ठीक है, मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन क्या कहता है? वो ये कहता है कि भाई अगर कंज्यूमर को एक कमोडिटी की कंजम्पशन इंक्रीज़ करनी है, हमारे केस में एग्जाम्पल चल रहा है चॉकलेट्स और पिज़्ज़ा का, तो अगर उसने पिज़्ज़ा की स्लाइसेस का कंजम्पशन इंक्रीज़ करना है तो चॉकलेट्स की कंजम्पशन उसे डिक्रीज़ करनी ही होगी, कंपलसरी है। ठीक है, और ये जो सब्सटीट्यूशन हो रहा है चॉकलेट्स के बदले पिज़्ज़ा कंजम्पशन इंक्रीज़ करने के लिए, तो चॉकलेट्स की कंजम्पशन का जो रिडक्शन है, जो कम कर रहा है वो, वो किस रेट में कम कर रहा है, वो जो रेट है उसे हम बोलते हैं डिमिनिशिंग रेट। ठीक है, marginal rate of substitution diminish क्यों होता है? क्योंकि वो ऑपरेट करता है law of diminishing marginal utility पे। ठीक है, अब law of diminishing marginal utility क्या कहता है? वो ये कहता है कि भाई जैसे जैसे कंज्यूमर के पास किसी एक कमोडिटी का स्टॉक बढ़ने लग जाता है या उसके पास वो चीज़ ज़्यादा आने लग जाती है, उससे मिलने वाली सेटिस्फैक्शन यानी कि यूटिलिटी कम होने लग जाती है और कंज्यूमर को फिर वो चीज़ और ज़्यादा नहीं चाहिए होती है। ठीक है, उसे हम बोलते हैं law of diminishing marginal utility. ठीक है, ये दोनों ही लॉज बहुत इंपॉर्टेंट हैं consumerbehaviour स्टडी करने के लिए, और मेरे चैनल पर आपको इन दोनों पर वीडियोस मिल जाएंगे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएगा। अगर आपने ये दोनों कॉन्सेप्ट्स नहीं पढ़े हैं तो आप पहले वो पढ़ो, तब जाके आपको ये लेक्चर समझ में आएगा। ठीक, अब हमारी पहली जो प्रॉपर्टी थी वो ये थी कि भाई इंडिफरेंस कर्व्स डाउनवर्ड स्लोपिंग होते हैं। डाउनवर्ड स्लोपिंग का मतलब चॉकलेट्स कम करने ही पड़ेंगे पिज़्ज़ा बढ़ाने के लिए। मतलब एक चीज़ अगर आपने बड़ी करनी है, ज़्यादा करनी है, तो दूसरी आपको कम करनी ही होगी, तब जाके वो डाउनवर्ड स्लोप हमें मिलता है। ठीक, अब डाउनवर्ड स्लोपिंग टेक्निकली दो मेजर तरीके के होते हैं। कैसे? एक होता है लीनियर और एक होता है नॉन लीनियर। ठीक है, नॉन लीनियर में हमारे पास फिर से दो तरीके के स्लोप्स हैं, एक है कॉन्वेक्स जो कि ये है और एक होता है कॉन्केव। अब हम इन तीनों कर्व्स को इंडिविजुअली बना के देखेंगे और फाइंड आउट करेंगे कि ये जो कंडीशन है ये कहाँ सेटिस्फाई हो रही है। ठीक है, सबसे पहले हम देखते हैं लीनियर कर्व। तो ये हमारा लीनियर कर्व है, इसे मैंने नाम दे रखा है आईसी। वाई एक्सिस पे हमारे चॉकलेट्स हैं, एक्स एक्सिस पे है पिज़्ज़ा स्लाइसेस। ठीक है, और यहाँ मैंने इक्वी, लगभग इक्वी डिस्टेंट, आप अगर नोटबुक्स में बनाओगे तो आप स्केल पेंसिल के थ्रू ये प्रॉपर इक्वी डिस्टेंट रख सकते हो, मैंने अंदाज़न रखा है। ठीक है, इक्वी डिस्टेंट रखने का इंडिकेशन क्या है कि भाई पिज़्ज़ा स्लाइसेस का जो इंक्रीमेंट है, जो इंक्रीज़ है, वो कांस्टेंट एक ही लेवल पे बढ़ रहा है। हर बार कंज्यूमर एक एडिशनल पिज़्ज़ा स्लाइस कंज्यूम कर रहा है, पर उस एडिशनल पिज़्ज़ा स्लाइस को कंज्यूम करने के लिए उसे कितने चॉकलेट्स गिव अप करने हैं, ये बेसिकली हम इस लीनियर कर्व के थ्रू स्टडी करेंगे। ठीक है, तो पहले पिज़्ज़ा स्लाइस पे कंज्यूमर लगभग सी चॉकलेट्स और वन पिज़्ज़ा स्लाइस कंज्यूम कर रहा है। अब दूसरे पिज़्ज़ा स्लाइस में कंज्यूमर ने इतने सारे चॉकलेट्स गिव अप कर दिए, सी वन। ठीक है, अब तीसरे पिज़्ज़ा स्लाइस में, ये हमारी तीसरी पिज़्ज़ा स्लाइस आ गई, यहाँ पर कंज्यूमर ने इतने सारे चॉकलेट्स दोबारा गिव अप कर दिए, चॉकलेट जिसको हमने लेबल कर दिया सी टू। अगर आपकी स्केलिंग बराबर है, करेक्ट है, तो टेक्निकली सी सी वन तक का डिस्टेंस और सी वन सी टू तक का डिस्टेंस सेम होगा, यानी कि सी से सी वन जितना उसने गिव अप किया है will be equal to C से सी टू, सी वन से सी टू। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इसका जो सैक्रिफाइस है, चॉकलेट का जो सैक्रिफाइस है वो कांस्टेंट लेवल पे चेंज हो रहा है। ठीक है, पर हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन क्या होता है, डिमिनिश होता है, है ना। मान लो यहाँ पे दस चॉकलेट्स गिव अप किए हैं तो यहाँ पे भी दस ही गिव अप कर रहा है, तो यहाँ पे मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन जो है डिमिनिश नहीं हो रहा, ये तो कांस्टेंट हो गया। और ये जो सिचुएशन है ये रियल वर्ल्ड में आपको बहुत कम देखने मिलती है। ऐसा नहीं है कि नहीं देखने मिलेगी, रेयर पॉसिबिलिटीज़ इसमें है। इसको हम एक्सेप्शनल कर्व्स भी बोलते हैं या रेयर कर्व्स भी बोलते हैं, जो कि आपको जनरली देखने मिलेगा उन कमोडिटीज़ में जो एक दूसरे के परफेक्ट सब्सटीट्यूट्स हैं, ठीक है। सो ये जो कर्व्स हैं ये आपको कहाँ देखने मिलेंगे? परफेक्ट सब्सटीट्यूट्स। अब परफेक्ट सब्सटीट्यूट्स क्या होते हैं? जनरली जब हम सब्सटीट्यूट्स पढ़ते हैं तो टी और कॉफ़ी सब्सटीट्यूट्स लेते हैं, बट टी और कॉफ़ी परफेक्ट सब्सटीट्यूट्स नहीं है, ठीक है। परफेक्ट सब्सटीट्यूट्स क्या होगा? मान लो हम बात कर रहे हैं ब्रू कॉफ़ी एंड नेस्कैफे, तो ये जो है ये परफेक्ट सब्सटीट्यूट्स आएगा। इसे हम परफेक्ट सब्सटीट्यूट्स बोलते हैं। क्यों? क्योंकि आपके दूध में या तो ब्रू कॉफ़ी होगी या नेस्कैफे होगी, आप दोनों साथ में अपने कॉफ़ी के कप में नहीं डालोगे, है ना। तो इसे हम परफेक्ट सब्सटीट्यूट्स बोलते हैं। तो यहाँ पे अगर आप ब्रू कॉफ़ी के दस यूनिट्स ले रहे हो और नेस्कैफे के पास आपने एक यूनिट एक्स्ट्रा करना है, तो आप ब्रू के लगभग सेम सेम क्वांटिटी के यूनिट्स कम करोगे। तो इस तरह से अगर आप, या इसे मैं प्लस वन लिख देती हूँ, तो टेक्निकली ये वन टू थ्री, तो यहाँ पे ये जो आपने गिव अप किया है ये सेम लेवल पे गिव अप हो रहा है थ्रू आउट। इसे हम बोलते हैं constant marginal rate of substitution, जो कि बहुत रेयर सिनेरियो है। हम जनरली consumerbehaviour ऐसे स्टडी नहीं करते, ठीक। कंज्यूमर जब भी कोई दो कमोडिटीज़ खरीदेगा तो वो एक ही तरह के दो कमोडिटीज़ नहीं खरीदेगा, वो कई सारे वेराइटी के गुड्स खरीदता है ना। तो इसीलिए हम इसे रेयर या एक्सेप्शनल केसेस बोलते हैं, ठीक है। और जब एम आर एस कांस्टेंट होगा उस समय हमारी इनडिफरेंस कर्व जो है वो एक लीनियर कर्व होगी। आई होप ये कॉन्सेप्ट समझ में आया। अब हम देखते हैं दूसरा केस। ये केस है कॉन्केव कर्व का, ठीक है। कॉन्केव कर्व कैसा होता है? कॉन्केव कर्व होता है कुछ ऐसा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, दोबारा से हम यहाँ पे पिज़्ज़ा के स्लाइसेस लिख लेते हैं। थोड़े इक्विडिस्टेंट रखने की मैं कोशिश करती हूँ, डिफ़िकल्ट है टैबलेट पे, पर फिर भी कर रही हूँ। मान लो ये हमारे पिज़्ज़ा स्लाइसेस हैं, ठीक है। तो पहले पिज़्ज़ा स्लाइस में कंज्यूमर ने लगभग इतने चॉकलेट्स और इतने पिज़्ज़ा स्लाइसेस कंज्यूम किए, ठीक। सेकंड पिज़्ज़ा स्लाइस में कंज्यूमर ने पिज़्ज़ा स्लाइस इतनी गेन की, बट चॉकलेट्स उसने सिर्फ इतना सा ही रिड्यूस किया है, ठीक है। अब थर्ड पिज़्ज़ा स्लाइस में देखते हैं कंज्यूमर क्या कर रहा है। अब थर्ड पिज़्ज़ा स्लाइस में भी कंज्यूमर ने चॉकलेट्स गिव अप किए हैं, बट पहले के कंपैरिजन में अब उसने ज़्यादा चॉकलेट्स गिव अप किए, है ना। सी से सी वन का डिस्टेंस सी वन से सी टू तक का जो डिस्टेंस है वो कम है, यानी कि दो से तीन पिज़्ज़ा स्लाइस पे जाने पर उसने ज़्यादा चॉकलेट्स गिव अप किए।
यहाँ पे भी चॉकलेट्स तो गिव अप किए हैं बट उसका जो रेट है वो अलग है। So marginal rate of substitution तो यहाँ पर भी एप्लीकेबल है बट जो रेट है वो इंक्रीजिंग रेट है, ठीक है। सो मान लो यहाँ पर वन टू थ्री इस तरह से इसने पिज़्ज़ा स्लाइसेस लिए हैं, बट चॉकलेट्स जो इसने गिव अप किए हैं वो पहले केस में ट्वेंटी, फिर नाइनटीन एंड थर्ड केस में मान लो fourteen. So rate of substitution क्या हो गया, वन एंड फाइव, है ना। सो यहाँ पे रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन जो है इंक्रीजिंग है। अब ये जो सेगमेंट है ये भी एक रेयर सिनेरियो हो जाती है, ये जो सिनेरियो जो है हमें रेगुलरली मार्केट में देखने को नहीं मिलती, ठीक। इसीलिए इंडिफरेंस कर्व कॉनकेव नहीं हो सकते क्योंकि हमारी एम आर एस यहाँ पे डिमिनिश नहीं हो रही, ठीक है। अब हम देखते हैं कॉन्वेक्स कर्व। अच्छा, ये कॉनकेव क्यों था? क्योंकि इसका जो ये बेंड वाला हिस्सा है, ये जो बेंड वाला हिस्सा है ये ओरिजिन से दूर जा रहा है, ठीक है, बाहर की तरफ है। बाहर की तरफ अगर बेंड होगा तो उसे कॉनकेव बोलते हैं, ठीक। अब हम आते हैं कॉन्वेक्स कर्व पे। ये हमारा कॉन्वेक्स कर्व है, इसे हम नाम दे देते हैं आईसी, और यहाँ पे दोबारा से हम अपने पिज़्ज़ा स्लाइसेस का काउंट लिख लेते हैं, ठीक है। सो पहली पिज़्ज़ा स्लाइस कंज्यूमर ने सी चॉकलेट्स लिए, दूसरी पिज़्ज़ा स्लाइस कंज्यूमर ने सी वन चॉकलेट्स लिए, तीसरी पिज़्ज़ा स्लाइस कंज्यूमर ने सी टू चॉकलेट्स लिए, चौथी पिज़्ज़ा स्लाइस कंज्यूमर ने सी थ्री चॉकलेट्स लिए। तो अगर हम इसके डिस्टेंस को कंपेयर करें तो सी से सी वन तक तो काफ़ी बड़ा डिप लिया, फिर सी वन से सी टू तक छोटा सा, सी टू से सी थ्री तक ये और छोटा हो गया। तो ये जो सैक्रिफाइस रेशो है ये कम हो रहा है, हर एक लेवल पर ये और कम हो रहा है, ठीक। सो इस यहाँ पे हमारा जो चॉकलेट का सैक्रिफाइस है वो तो है, यानी कि मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन तो एग्जिस्ट कर रहा है, बट इस केस में ये डिमिनिश हो रहा है। डिमिनिश क्यों हो रहा है? क्योंकि C से सी वन तक का डिस्टेंस ज़्यादा है कंपेयर टू सी वन से सी टू का डिस्टेंस। उसी तरह से सी वन से सी टू का डिस्टेंस ज़्यादा है सी टू से सी थ्री का डिस्टेंस, ठीक है। तो ये हमें दिखा रहा है कि भाई कंज्यूमर जो है अब हर एक एडिशनल पिज़्ज़ा स्लाइस के लिए अपनी चॉकलेट्स का जो सैक्रिफाइस है वो कम कर रहा है। क्यों कम कर रहा है? क्योंकि चॉकलेट्स उसके पास अब कम रह रही हैं, उसका जो स्टॉक है चॉकलेट्स का वो घट रहा है, एंड कंज्यूमर is not ready, वो रेडी नहीं है और चॉकलेट्स गिव अप करने के लिए। अब उसको चॉकलेट से मिलने वाली यूटिलिटी बढ़ रही है। क्यों? क्योंकि उसका स्टॉक जो है चॉकलेट्स का वो कम हो रहा है। ठीक उसी तरह से पिज़्ज़ा का कंजप्शन ज़्यादा हो रहा है, यानी कि पिज़्ज़ा का स्टॉक बढ़ रहा है। एंड क्योंकि पिज़्ज़ा का स्टॉक बढ़ गया है, marginal utility from pizza is going down, जिस वजह से अब वो हर एक एडिशनल पिज़्ज़ा स्लाइस के लिए कम से कम चॉकलेट्स गिव अप करेगा। इस सिचुएशन को हम बोलते हैं diminishing marginal rate of substitution. और इसीलिए इंडिफरेंस कर्व्स हमेशा कॉन्वेक्स ही होंगे। कॉन्वेक्स क्या होता है, कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि ये कॉन्वेक्स है? इसकी ये जो बेंड है, ये जो बेंड हो रहा है, ये वाला सेगमेंट, ये ओरिजिन की तरफ झुक रहा है। ठीक है, कॉनकेव ओरिजिन से बाहर की तरफ झुकता है। सो इंडिफरेंस कर्व्स की प्रॉपर्टी नंबर टू क्या है? It is convex to the origin. ठीक है, आई होप बच्चों आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। अगले वीडियो में हम नेक्स्ट प्रॉपर्टी डिस्कस करेंगे। Okay, bye now, take care.